में हम लोग कैसे लिखेंगे, यहाँ पे एल्काइन लिखेंगे तो एल्काइन में हम लोग पहले क्या लिखेंगे, एल्क लिखेंगे और आइन लिखेंगे और दोनों को कंबाइंड करके एल्काइन का IUPAC नाम लिख देंगे। और एल्काइन के लिए जैसा कि मैंने बताया कि एल्काइन हम लोग कंपाउंड को कब बोलेंगे, जहाँ पे कार्बन कार्बन के बीच में क्या होगा, ट्रिपल बॉन्ड होगा। जब कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होगा तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, एल्काइन बोलेंगे। अब दो लेक्चर में हम लोगों ने सीखा था कि एल्केन और एल्कीन का कैसे लिखेंगे, तो उसके लिए बताया गया था पहले एल्क लिखेंगे और उसमें एन जोड़ेंगे तो वो किसका IUPAC नाम बनेगा, एल्केन का बनेगा। और एल्कीन का बनाना है तो वहाँ पे मैंने बताया था कि एल्क लिखेंगे और वहाँ पे इन ऐड करेंगे तो वहाँ पे किसका बनेगा, एल्कीन का IUPAC नाम बनेगा। और आज हम लोग एल्काइन का पढ़ेंगे तो यहाँ पर भी एल्क लिखेंगे और लास्ट में आइन जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, एल्काइन बनेगा। ये कंडीशन था। अब यहाँ पे एल्केन में एल्क लिखेंगे और एन जोड़ेंगे, एल्केन का नाम लिखाएगा। यहाँ पे एल्क लिखेंगे, इन लिखेंगे, एल्कीन का लिखा जाएगा। एल्क में अगर आइन जोड़ेंगे तो एल्काइन का लिखा जाएगा। और यहाँ पे एल्केन वाले में कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होता है, इसमें डबल बॉन्ड होता है और इसमें ट्रिपल बॉन्ड होता है। एक चीज़ तीनों में कॉमन है जो है कि एल्क, और एल्क को हम लोग बोलते हैं कार्बन की संख्या। यहाँ पे जितना भी कार्बन हो सकता है, कार्बन एक दो तीन चार कुछ भी हो सकता है। तो अब हम लोग इसका नाम लिखना स्टार्ट करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई कंपाउंड है सी टू एच टू, इसका कॉमन नेम होता है एसिटिलीन। स्ट्रक्चर बनाएंगे तो कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड आएगा। अब कार्बन का नंबर कितना है, दो कार्बन है, तो दो कार्बन को क्या लिखेंगे, एथ लिख देंगे। एथ किसके जगह लिखते हैं, एल के, के जगह लिखते हैं, ठीक है। और उसके बाद ट्रिपल बॉन्ड है तो क्या जोड़ेंगे, आइन जोड़ेंगे, ठीक है। अब आइन कहाँ लिखते हैं, मैंने बताया था कि जब भी ट्रिपल बॉन्ड देखने के लिए मिलेगा वहां पे आइन जोड़ेंगे। तो यानी इसका क्या बना, एल्काइन बना, तो इसका नाम क्या बनेगा, एथाइन बन जाएगा। ऐसे हम लोग IUPAC नाम लिखते हैं एल्काइन का। जैसे और भी कोई अगर कंपाउंड लिखा जाए, C H three C triple bond C H, अब इस कंपाउंड में तीन कार्बन आ गया। तो जैसा मैंने एल्कीन में बताया था कि जब कार्बन का चेन लंबा होगा तो डबल बॉन्ड जिधर से पास में आएगा नेमिंग उधर से कर लेंगे। तो इसमें भी जब कार्बन का चेन लंबा होगा तो डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड जिधर से नज़दीक मिलेगा नेमिंग उधर से कर लेंगे। तो यहाँ पे कितना कार्बन है, एक दो तीन, अब इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, तीन कार्बन है तो क्या लिखेंगे, एथ लिख देंगे। पहले कार्बन पे ट्रिपल बॉन्ड है तो हाइफन लगा के वन लिखेंगे और उसके बाद आइन लिखेंगे। या इसी को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, इथाइन। एक मिनट, यहाँ पे हमारा तीन कार्बन है तो क्या लिखेंगे, प्रोप लिखेंगे। तो यानी इसका एक और नाम हो सकता है क्या, प्रोपाइन। प्रोपाइन कैसे हो गया, तीन कार्बन के लिए प्रोप लिख लिए और उसके बाद ट्रिपल बॉन्ड था तो वहां पे आइन लगा दिए। ऐसे हम लोग नाम लिखते हैं। अब जैसे मान लीजिए अगर चेन और लंबा होने लगे, C H three C H two C H two C triple bond ये। अब यहाँ पे कितना कार्बन है, एक दो तीन चार पाँच कार्बन है। अब इधर से हमारा ट्रिपल बॉन्ड नज़दीक आएगा तो पांच कार्बन के लिए क्या लिख लेंगे, पेंट लिख लेंगे। उसके बाद हाइफन लगा देंगे। पहले कार्बन पे क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है तो क्या लिखेंगे, वन आइन लिख देंगे। ये हमारा हो जाएगा पेंट वन आइन। अगर यहीं पे कार्बन चेन लंबा हो जाए, C H two C H two C H two C H two C triple bond C H, अगर ये हो जाए एच लगा, यहाँ पे सी एच। अब टोटल कितना कार्बन हो गया, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पांच कार्बन, छह कार्बन, सात कार्बन। तो सात कार्बन के लिए हम लोग क्या लिखेंगे, हेप्ट लिखेंगे, हाइफन लगा देंगे। पहले वाले कार्बन पे ट्रिपल बॉन्ड तो क्या लिखेंगे, वन, उसके बाद आइन लिख देंगे। लेकिन अगर इसी फार्मूले को अगर बदल दिया जाए, अगर ऐसे लिख दिया जाए, ये ट्रिपल बॉन्ड जो है कहीं बीच में लगा दिया जाए, जैसे C H three C H two C triple bond C C H two C H three. अब इसका अगर IUPAC नाम लिखना हो तो पहले हम लोग चेक करेंगे कि ट्रिपल बॉन्ड किधर से नज़दीक मिलेगा। इधर से करेंगे तो वन टू थ्री, यानी तीसरे कार्बन पे ट्रिपल बॉन्ड है। इधर से करेंगे तो वन टू थ्री, तीसरे कार्बन पे ट्रिपल बॉन्ड है। तो हम लोग नेमिंग कहीं से भी कर लेंगे तो one two three four five six, छः कार्बन है। तो छः कार्बन को हम लोग क्या लिखेंगे, हेक्स लिख लेंगे। उसके बाद तीसरे कार्बन पे ट्रिपल बॉन्ड है तो हाइफन लगाने के बाद क्या लिख लेंगे, थ्री लिख देंगे, फिर उसके बाद आइन लिख देंगे। यानी इसका IUPAC नाम क्या बनेगा, हेक्स थ्री आइन। तो इस टाइप से हम लोग एल्केन, एल्कीन और एल्काइन का IUPAC नाम लिखते हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे कि फंक्शनल ग्रुप के बेसिस पे IUPAC नाम कैसे लिखते हैं।